नमस्कार, आप देख रहे हैं H B N news. साबरकांठा जिले में एक व्यक्ति पर हमला करने के दौरान वडाली पुलिस ने चार अभियुक्तों के खिलाफ शिकायत दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया है। क्या है पूरा मामला, देखिए। योगेशभाई राणा, जो साबरकांठा जिले के वडाली तहसील में कल शाम को रोज की तरह कॉम्प्लेक्स में पिछले दस सालों से एक फोटो स्टूडियो में काम कर रहे थे। अपनी दिनचर्या के अनुसार कल शाम अपने स्टूडियो में काम कर रहे थे, तभी उन्हीं के समाज के लोगों ने एक छड़ी से योगेशभाई राणा पर हमला कर दिया और उन्हें स्टूडियो में बंद कर दिया। वही मामला गर्म होते ही वडाली पुलिस ने शाम को ही चारों अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया और उन्हें धारा तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार, पाँच सौ छह, दो, एक सौ चौदह के तहत गिरफ्तार कर लिया है। जबकि योगेशभाई को इलाज के लिए वडाली सिविल अस्पताल में भर्ती कराया गया है और आगे की जांच वडाली पुलिस कर रही है। Bureau report, H B N news.
Yogesh Kumar Rana.
અ, કાલે કઈ રીતના ઘટના બની આપની?
કાલે હું સ્ટુડિયોમાં કામ કરતો હતો અને ગોવિંદભાઈ મોતીભાઈ સારણિયા એનો પૂરો પરિવાર બધા છોકરાઓને લઈને આવીને અને મને દુકાનની અંદર હું હંતાઈ ગયો. તે મને અંદર આવીને કાચ બાચ મને છૂટા માર્યા અને લોખંડનું મારું સ્ટેન્ડ હતું જે જે છ સાત કિલોનું, એનાથી મને પાછળ બૈડા ઉપર માર્યો અને હાથમાં પહેરેલા ચાંદીના કડાથી મને માથા ઉપર માર માર્યો જોરદાર. તે બાજુમાંથી વકીલ સાહેબ આવીને પોલીસને જાણ કરી અને પીએસઆઈ જાની આવીને મને બચાવ્યો, છોડાવ્યો અને મને પોલીસ સ્ટેશનમાં લઈ ગયા અને સિવિલ હોસ્પિટલમાં દવાખાને દાખલ કર્યો.
અને ઉશ્કેરાઈને કેટલા લોકો હશે આ?
આ વીસ જણા હતા, એમનું આખું પરિવાર હતો, આખું કુટુંબ.
હમ, આ
અને ગોવિંદભાઈ પોતે નીચે ઊભા રહેલા હતા સ્ટુડિયોની નીચે. અને પછી મારા પપ્પાને મને બચાવવા આવ્યા, મારા પપ્પા અને એમના ઉપર પણ એમણે હુમલો કરેલો.
હમ.
एकता का राज चलेगा, हिंदू मुस्लिम साथ चलेगा। मुश्किल इस राह में मुस्कान नहीं छोड़ूंगी, ऊंचाई की चाह में स्वाभिमान नहीं छोड़ूंगी। महुआ विधानसभा क्षेत्र के दोनों प्रखंड के अंतर्गत विभिन्न पंचायतों में पिछले तीन सालों से मेडिकल कैंप लगाकर लोगों की सेवा में तत्पर। कोरोना जैसे महामारी को आए हुए पांच महीने हो गए, जब शहर के सारे डॉक्टर और हॉस्पिटल बंद है, लेकिन इन्होंने इस संकट की घड़ी में भी लोगों की सेवा में लगे हुए हैं अपने अस्पताल के माध्यम से। पिछले पांच महीनों से कोरोना वायरस जैसे खतरनाक बीमारी से बचने के लिए लोगों के बीच साबुन, मास्क का वितरण और लोगों के बीच घूम घूम कर इस बीमारी के खिलाफ सजग रहने की सलाह दी। महुआ विधानसभा क्षेत्र में मेडिकल कैंप के दौरान फ्री दवा का वितरण।
क्यों करे विचार, ठीक तो है नीतीश कुमार। डॉक्टर आसमा परवीन, प्रदेश महासचिव जदयू बिहार, प्रभावी विधायक प्रत्याशी महुआ विधानसभा एक सौ छब्बीस। संस्थान Misha clinic private limited, Johari Bazar, Hajipur, Vaishali.